एक खबर जिसे जानकर शायद आपकी आंखों से आंसू निकल आए। एक माँ जो अपनी ही बच्ची को घर के चौथे मंजिल से गिराकर उसकी जान ले लेती है, जिसका खुलासा बीते दिन पुलिस ने किया है। पुलिस ने बताया कि बच्ची की जान उसकी अपनी ही मां ने ले लिया, क्योंकि बच्ची एक बीमारी से ग्रसित थी और इस वजह से मां को अपनी निजी जिंदगी में काफ़ी परेशानी होती थी। आरोपी मां ने पुलिस को बताया कि बेटी के बीमार रहने की वजह से उसे रोज थेरेपी के लिए ले जाना पड़ता था, जिस वजह से उसे बहुत परेशानी होती थी और इसी परेशानी से तंग आकर उसने अपार्टमेंट के चौथे माले से अपनी बच्ची को फेंक दिया। जिस ऊंचाई से चार साल की छोटी बच्ची को फेंका गया था वो करीब पचास फीट ऊंचा था, जिस वजह से छोटी बच्ची की मौत हो गई। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। ये खबर बेंगलुरु से निकलकर सामने आई है, जहां पर एक निर्दयी मां ने अपनी ही चार साल की छोटी बच्ची की जान ले ली, जिसकी वजह सबके दिलों को दहला रही है। जब जानकर ये लोग हैरान हैं कि आखिर माँ अपनी ही छोटी बच्ची की जान कैसे ले सकती है। पुलिस ने इस मामले की तहकीकात की तो आरोपी माँ ने खुद बताया कि बच्ची ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर बीमारी से ग्रसित थी। इसी कारण बच्ची को बोलने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती थी और धीरे-धीरे करके बच्ची की मानसिक समस्या भी बढ़ती जा रही थी। बीमार होने की वजह से बच्ची का ख्याल मां को ही रखना पड़ता था और हर रोज़ ऑटिज्म की थेरेपी के लिए भी उसे लेकर जाना पड़ता था, जिस वजह से मां की निजी ज़िंदगी में काफ़ी खलल पड़ने लगा और मां ने अंततः ये निर्णय लिया कि वो अपनी बच्ची की जान ले लेगी। बीमारी से तंग आकर एक दिन मां अपनी बच्ची को लेकर फ्लैट के चौथे मंजिले पर गई और वहां से बच्ची को नीचे फेंक देती है। जिस महिला ने अपनी बच्ची की जान ली है उसका नाम डॉक्टर सुषमा भारद्वाज है, जो पेशे से डेंटिस्ट है। बच्ची का नाम बाला कृष्णा है और उम्र चार साल के आसपास। सुषमा बेंगलुरु के संपंगीरामा की रहने वाली है। इस घटना के बाद संपंगीरामा पुलिस को इस मामले की जानकारी मिली और पुलिस ने तहकीकात करके महिला को आरोपी बताया। थाने के इंस्पेक्टर राजेश आर ने बताया कि सुषमा भारद्वाज पेशे से एक डेंटिस्ट हैं और अपनी बेटी की बीमारी की वजह से मां ने ये खौफनाक कदम उठाया है। जब पुलिस ने इस बारे में पूछताछ की तो मां ने खुद ही बताया कि बेटी की बीमारी की वजह से उसकी निजी जिंदगी और उसके काम में काफ़ी ज़्यादा परेशानी आने लगी थी। इस वजह से मां ने अपनी बच्ची को ही जान से मार दिया। जानकारी के मुताबिक सुषमा अपनी बच्ची बाला कृष्णा को कई महीनों से मारने की कोशिश कर रही थी। इससे पहले भी सुषमा एक महीने पहले रेलवे स्टेशन पर बच्ची को छोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन नाकाम रही। पुलिस ने बताया कि इस मामले के तीन प्रत्यक्षदर्शी भी हैं और सभी ने देखा कि सुषमा किस तरीके से रेलवे स्टेशन के पटरी पर जाकर बाला कृष्णा को छोड़ आती है, लेकिन फिर वहां मौजूद कुछ लोग वापस बाला कृष्णा को सुषमा के पास पहुंचा देते हैं। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि सुषमा बेंगलुरु के के रेलवे स्टेशन पर बालाकृष्णा को एक बार छोड़ने की कोशिश की थी और इसी दौरान एक रेलवे अधिकारी ने सुषमा को देख लिया, जिस वजह से सुषमा की ये कोशिश विफल रही। इस वजह से महिला डॉक्टर सुषमा काफ़ी गुस्से में आ गई, जिसके बाद सुषमा ने ये फैसला किया कि वो अपने अपार्टमेंट से बालाकृष्णा को फेंक देगी। इसके बाद एक दिन सुषमा ने मौका देखकर बालाकृष्णा को अपार्टमेंट के चौथे मंजिल पर लेकर गई और वहां से उसे लगभग 50 फीट की ऊंचाई से फेंक देती है। पुलिस ने पूरे मामले की तहकीकात की है और सीसीटीवी फुटेज से स्पष्ट हो चुका है कि सुषमा ने ही ये सब कुछ किया था और अब कोर्ट इस मामले में फैसला सुनाएगी। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।